हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Vivek Rana स्टॉक्स पर दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना, और साथ पे आप हमें Instagram और Twitter में फॉलो कर सकते हो, सभी के लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों बात करेंगे तीन रुपये के पेनी शेयर के बारे में, जिसमें रोज़ाना 49% के आसपास लोग माल घर लेके जा रहे हैं, राइट। और देख लेते हैं कि ये penny stock to buy now क्यों बन सकता है, राइट। टेक्निकल चार्ट शेयर करूंगा जिसके माध्यम से बतलाऊंगा कि स्टॉप लॉस और टारगेट क्या रहने चाहिए आपके, अगर आपके पास ये पेनी स्टॉक है। अगर थोड़ा इस पेनी स्टॉक के बारे में बताना, बताना चाहूँगा, दो रुपये पचास पैसे के आसपास स्टॉक आपको मैंने एक वीडियो के माध्यम से अपडेट दिया था कि इसमें एक न्यूज़ आई थी। दोस्तों न्यूज़ ये थी कि किसी बड़ी कंपनी ने इसको इसमें स्टेक बाई किए थे इस छोटी कंपनी में, राइट। अगर आपको याद आ रहा होगा कि मैं किस स्टॉक की बात कर रहा हूँ तो डेफिनेटली आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो, या तो फिर आप वीडियो अंत तक डेफिनेटली चेकआउट कर लेना। तो दोस्तों राइट now इस स्टॉक में, जिस पेनी स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ, तो तीन रुपये के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है, इसमें एक अच्छा खासा टेक्निकल बाउंस और टेक्निकल चार्ट बन रहा है, राइट। फंडामेंटली कंपनी साउंड नहीं है, ठीक है। फिर भी आपके साथ शेयर करूँगा इसके प्रॉफिट एंड लॉस, ताकि आप अगर आप कुछ इन्वेस्टमेंट करना होगा तो डेफिनेटली आप इन्वेस्टमेंट करके छोड़ सकते हो। लेकिन जो उसका चार्ट है, चार्ट हमें कह रहा है डेफिनेटली स्टॉक यहाँ से रॉकेट हो सकता है, जो आपको आराम से फोर्टी टू सिक्सटी परसेंट की रिटर्न दिखा सकता है ये अप्रैल के महीने में और नेक्स्ट दो महीने के अंदर, ठीक है। तो देख लेते हैं कि मैं किस पेनी स्टॉक की बात कर रहा हूँ जो करंटली तीन रुपये के, के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो लेके चलता हूँ आपको स्टॉक के नाम की तरफ, और उसके लिए सबसे पहले वीडियो में लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना, ठीक है भाई। दोस्तों आप देख सकते हो आपको यही जो स्टॉक है, मैंने एक हफ्ते पहले अपडेट दिया था जब स्टॉक दो रुपये पचास पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा था। स्टॉक का नाम JPPOWER share है। जी हाँ दोस्तों, स्टॉक की मैं आपको न्यूज़ बता देता हूँ कि न्यूज़ क्या थी। तो दोस्तों आप स्क्रीन में देख सकते हो, ठीक है, जो कंपनी है N S C B S C में लिस्टेड कंपनी है, बाईस सौ करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, राइट। अभी करंट करंट प्राइस चला तीन रुपये चालीस पैसे के आसपास। उस समय जब स्टॉक को दिया था दो रुपये पचास पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा था। दोस्तों इसकी जो न्यूज़ थी, दोस्तों न्यूज़ ये थी कि एक बड़ी कंपनी पावर ग्रिड ने सेवेंटी फोर परसेंट के आसपास इस कंपनी में स्टेक बाई किया था, और जब से ये न्यूज़ आउट हुई है कंपनी मतलब स्टॉक का प्राइस लगातार ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है। आप देख सकते हो ये न्यूज़ आउट होती इधर कहीं हुई थी दो रुपये पचास पैसे के आसपास, तब से स्टॉक का प्राइस लगातार ऊपर की तरफ जा रहा है। अगर बात करता हूँ सिक्स मंथ के चार्ट की, दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक का दो रुपये तीस पैसे के आसपास एक सपोर्ट एरिया है, मतलब एक अच्छा खासा सपोर्ट एरिया के आसपास अभी स्टॉक ट्रेड कर रहा है। अगर आपने स्टॉक को होल्ड किया है तो डेफिनेटली आप सिक्स मंथ के आसपास का स्टॉप लॉस लगा के स्टॉक को होल्ड कर, कर सकते हो बड़े टारगेट के लिए। किस टारगेट की मैं बात कर रहा हूँ उसके लिए भी आपको अभी अपना चार्ट भी दिखाऊंगा, ठीक है। अगर बात करते हैं एक साल के व्यू का, तो सर आप देख सकते हो स्क्रीन में सत्तर पैसे का लो लगाया था इसने जब कोविड आया था, और तब से लगातार स्टॉक ऊपर की तरफ जा रहा है, चार रुपये का हाई लगा के नीचे गिर चुका है। और दोस्तों अगर आप ध्यान दोगे तो ये थर्ड टाइम चार रुपये का रेजिस्टेंस टेस्ट करने जा रहा है, ठीक है। तो मुझे लगता है इस बार ये डेफिनेटली इसको ब्रेक कर सकता है, उसके ऊपर सस्टेन कर सकता है। अगर ऐसा हो जाता है तो डेफिनेटली आपको एक बड़े टारगेट के लिए वेट करना चाहिए, ठीक है सर। और दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ रोज़ाना करोड़ों क्वांटिटी लोग घर लेके जा रहे हैं, ठीक है, तो मैं आपको एक बार इसका डिलीवरी परसेंटेज दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो मैंने एनएससी का डेटा खोला हुआ है एक अप्रैल 2021 का, आपको स्क्रीन में देखने को मिल सकता है, ठीक है, जे JPPOWER share के बारे में। तो अगर बात करते हैं आज एक अप्रैल में कैसा कामकाज हुआ, दोस्तों देख सकते हो काफ़ी अच्छा वॉल्यूम था। एक अप्रैल में ऑलमोस्ट छः करोड़ के आसपास क्वांटिटी ट्रेड की गई थी, ठीक है, छः करोड़ क्वांटिटी दोस्तों मजाक नहीं होता है। एक वॉल्यूम ब्रेकआउट भी स्टॉक में देखा गया है आज की डेट में, उसमें से 2.9 करोड़ क्वांटिटी लोग घर लेके गए हैं। अगर आप परसेंटेज निकालते हो 49% के आसपास निकल के आता है। और रोज़ाना दोस्तों यही हो रहा है लास्ट सात आठ दिनों से, जब से वो न्यूज़ आउट हुई है, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली अगर इतने बड़े नंबर्स में लोग अगर स्टॉक को घर लेके जा रहे हैं तो कुछ ना कुछ फ्यूचर में स्टॉक में हो सकता है। और जो हमें अभी तक देखने को मिल रहा है कि प्राइस लगातार ऊपर की तरफ जाने में लगा है। दोस्तों अभी मैंने इसका स्टॉक का JPPOWER share का चार्ट खोला हुआ है और इसके बाद अंत में शेयर करूंगा इसका पी एंड एल, ठीक है। तो पहले आपको चार्ट भी समझा देता हूँ कि स्टॉक के चार्ट में क्या चल रहा है। दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैं पहले बात करता हूँ स्टॉक के बेस, बेस में सपोर्ट की। तो मैंने अभी आपको बताया कि दो रुपये तीस पैसे के आसपास सपोर्ट एरिया है, तो ये सपोर्ट एरिया काफ़ी अच्छा सपोर्ट एरिया है स्टॉक का। तो अगर आप चाहो तो स्टॉक का अगर आपने होल्ड करा हुआ या प्लानिंग कर रहे हो बाय करने की, तो भाई दो रुपये तीस पैसे के आसपास का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए स्टॉक में, ठीक है। दो रुपये तीस पैसे के नीचे का स्टॉक जाता है तो डेफिनेटली आप एक बार स्टॉक से एग्जिट कर सकते हो शॉर्ट टर्म के लिए और लॉन्ग टर्म के लिए, राइट। ये तो हो गया भाई स्टॉप लॉस की बात, ठीक है। स्टॉप लॉस कैसे निकाला आपको समझ आ गया। अब बात करते हैं कि भाई स्टॉक में किस प्राइस में एंट्री करनी है और क्यों करना है। दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो स्टॉक ने लास्ट टाइम एक रजिस्टेंस बनाता ये रहा और एक ही बनाता ये रहा, ठीक है। अगर आप इन दोनों को आपस में जोड़ देते हो ऊपर से, ठीक है, एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हो, तो उसको आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ है। इसी ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट के आसपास स्टॉक को आप बाय करके चल सकते हो, चाहो तो आप वेट कर सकते हो या चाहो तो आप करंट मार्केट प्राइस में भी स्टॉक को बाय करके होल्ड कर सकते हो, ठीक है। तो ये ट्रेंड लाइन की वजह से मैं कह रहा हूँ स्टॉक डेफिनेटली एक टेक्निकल चार्ट में अच्छा लग रहा है। साथ में ये, ये तो हुआ ही हुआ ब्रेकआउट, साथ में नीचे अगर आप वॉल्यूम का ब्रेकआउट देखोगे तो एक वॉल्यूम का ब्रेकआउट भी आपको नज़र आएगा, ठीक है। तो ये कुछ दो रीज़न है जिस वजह से मुझे स्टॉक काफ़ी पसंद आ रहा है। और बात करते हैं स्टॉक का टारगेट की, जेपी पावर का क्या टारगेट रहेगा। दोस्तों अगर टारगेट की मैं बात करता हूँ तो पहला टारगेट हमारा स्टॉक का रहेगा इसका रजिस्टेंस एरिया, तो चार रुपये तीस पैसे के आसपास ही हमारा पहला टारगेट रहना चाहिए और पाँच रुपये हमारा सेकंड टारगेट रहना चाहिए। क्यों रहना चाहिए दोस्तों, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो लास्ट दो स्विंग बने हैं, ठीक है, अगर आप इन दोनों को आपस में जोड़ते हो, एक ट्रेंड, एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हो यहाँ से यहाँ तक, तो डेफिनेटली ये भी एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकती है ट्रेंड लाइन, जो उसको टच करके नीचे दोबारा स्टॉक आ सकता है। तो आप चाहो तो या तो, अ, सिंपल चार रुपये अस्सी पैसे या चार रुपये नब्बे पैसे के आसपास प्रॉफिट बुक कर लेना, या आप वेट करना ये स्टॉक इस ट्रेंड लाइन को टेस्ट करे, जब टेस्ट करे तो आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो। तो मैंने आपको बतला दिया JPPOWER share अगर आपके पास है तो आप डेफिनेटली साढ़े चार रुपये के टारगेट के लिए वेट कर सकते हो। साथ में आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो दो रुपये तीस पैसे के आसपास, ठीक है। ये कुछ रीजंस थे जिस वजह से मुझे लगता है डेफिनेटली स्टॉक को आपको रडार में रखना चाहिए। अगर आपके पास है तो डेफिनेटली बहुत बढ़िया है, आप होल्ड कीजिए। अगर आप प्लानिंग कर रहे हो स्टॉक को बाय करने की तो आप बाय करके चल सकते हो। लेकिन दोस्तों आप प्लीज़ अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ले लेना कि भाई मैं स्टॉक को बाय करने वाला हूँ। अगर आपका कोई नहीं है तो भाई सिंपल है, इस वीडियो को शेयर कर दो फेसबुक, ट्विटर, Telegram में। और इस संडे को मैं क्लास लेने जा रहा हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकती हो अगर आपका कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं है तो। इस वीडियो को शेयर कर दो फेसबुक, ट्विटर, Telegram, व्हाट्सएप में। और मुझे मेरा एक आईडी है Instagram ID we are stocks करके, आप मुझे वहाँ टैग कर सकते हो, ठीक है, स्क्रीनशॉट अगर आप कर दो डेफिनेटली इस संडे को जो क्लास होगी मैं आपको उसमें इंक्लूड कर लूँगा फ्री ऑफ कॉस्ट। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कंपनी के जो प्रॉफिट है वो काफ़ी बढ़िया नहीं है, कंपनी के प्रॉफिट ऐसी खास नहीं है, ठीक है। अगर बात करता हूँ कंपनी का मार्केट कैप, मैंने जैसे आपको बताया बाईस सौ करोड़ का मार्केट कैप है, प्रमोटर होल्डिंग ऑलमोस्ट 27% के आसपास की प्रमोटर होल्डिंग है और लगातार जो पब्लिक का होल्डिंग है वो बढ़ रही है, साथ में जो डीआईआई की होल्डिंग है वो लगातार घट रही है स्टॉक में, ठीक है। तो ये कुछ फंडामेंटल स्टॉक के बारे में था। साथ में जो कंपनी के प्रॉफिट है, दिसंबर क्वार्टर में कंपनी ने लॉस शो किया था और उससे दो क्वार्टर पहले कंपनी ने प्रॉफिट दिखाया था बुक्स में। तो दोस्तों देखो, अगर बात करूँ कंपनी के पी एंड एल के बेसिस में कि स्टॉक को बाय करना चाहिए, दोस्तों मैं बोलूँगा नहीं करना चाहिए आपको, लेकिन हाँ स्टॉक के टेक्निकल चार्ट और न्यूज़ के बेसिस में स्टॉक को बाय करके होल्ड कर सकते हो अगर आप करना चाहते हो, ठीक है भाई। तो भाई इस वीडियो में इतना ही। इस तीन रुपये के शेयर में जो definitely best penny stock to buy now बन सकता है, केवल हज़ार क्वान्टिटी या पाँच सौ क्वान्टिटी लगा के छोड़ सकते हो अगर आपका लगता है कि ये स्टॉक आपको अच्छी रिटर्न देके जा सकता है। तो मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।